हलो मेरे प्यारे प्यारे बच्छों कैसे आप सब आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे और giveaway जो कि मैं हमेशा कहता हूँ आप लोग की पढ़ाई भी बहुत ही जबर incentive के चलरे है तो जब आपकी पढ़ाई इतनी जबरत। सदीचे चलही रही है तो एस पे कुछ लाइन हो जाये, तो आज का जो हमारा लाइन है, वो ये कहता है कि चूले आस्मान जमीन की तलाश ना कर, जीले जिन्दगी, खुशी की तलाश ना कर, चूले आसमान, जमीन की तलाश ना कर, जीले जिन्दगी, खुशी की तलाश ना कर, तकदीर बदल जाएगी खुदी मेरे दोस्त, मुस्कुराना सीख ले, वजह की तलाश ना कर तो चलिए, आज हम बिना देरी किये हुए हम चलेंगे अपने लेक्शर पे, और आज जो है हमारा सेकेंड लेक्शर है, हमारे एप का आज सेकेंड दे है, जिसमें आज हम क्लास करने वाले हैं, ठीक है, जिन बच्चों ने अब तक कोर्स जॉइन नहीं किया है, उनको मैं बतल है, इस कोर्स के बहुत से फीचर्स है, जैसे कि लाइव क्लासे, रिकॉर्डेट क्लासे, टैस सेरीज, विज सल्यूशन, बोड एक्जाम के गेस पीपर्स, पीविएस पीपर्स, सारे के सारे चीज़, डाउट सेसंस, 24 इंटो 7 सापोर्ट, आपको हर चीज यहां पे अवेल इंट्रोडक्शन सेशन लिया हुआ था, जिसमें कुछ नॉर्मल पॉइंट्स बतलाए हुए थे, जैसे कि इस एप में क्या क्या मिलने वाला है, हमारी क्लासे कब-कब होगी, यह सारी चीज़े, मैंने वहां पे आप लोग को डीटिल में बता दी हुई थी, साथी साथ हमन उस चैप्टर के अंदर में क्या क्या है, वो कुछ बाते मैंने आप लोग को बतला दी हुई थी, तो आज हम चलते हैं अपने लेबस पे, अपने चैप्टर पे, जो की है, जो की आज हमारा शुरू होगा, रीप्रोड़क्शन इन और्गेनेस्म, याद कीजे, कल मैंने है, जो हमारा फर्स्ट यूनिट है, जिसका नाम है रीप्रोड़क्शन, ठीक है, जो हमारा फर्स्ट यूनिट है, उसका नाम है रीप्रोड़क्शन, जिसके अंदर टूटल चार चैप्टर्स हैं, एक चैप्टर है, रीप्रोड़क्शन इन और्गेनिज्म, और मैंने कल बताया हुआ था कि ये जो reproduction in organism बाला chapter है ये NCRT ने अपने syllabus से delete कर दिया है तो मैं पहले ही बता जैता हूँ कि NEET के exam में इस chapter से question नहीं आएगा बट बिहार बूर्ड का अभी जो test चल रहा है मंधली वाला उसमें इस chapter से कुछ questions दे दिया गया है इसलिए आपको short में 2-3 lecture में आप लोगों को ये chapter भी अच्छे से मैं clear करवा दूँगा दूसरा जो chapter होगा वो होगा sexual reproduction in flowering plant ठेक है दूसरा जो chapter है वो है sexual reproduction in flowering plant ठेक है जो third chapter है जिसका नाम है human reproduction third chapter का नाम human reproduction और जो fourth chapter है जिसका नाम है reproductive health ठेक है जो fourth chapter है उसका नाम है reproductive health so आज जो हम start करेंगे हमारे first lecture में वो है हमारा आज का lecture reproduction in organism के बारे में clear so चलिए आते हैं हम reproduction in organism पे okay so हमारा जो chapter है आज का जिस चैप्टर का नाम है री प्रोडक्शन इन और और गेनिस्म ठेक है जिसमें की आपको पढ़ाएंगे कि जीवों में जनन कैसे होता है इसका complete प्रोसेस आपको इस चैप्टर में बताने वाला हूं देखिए reproduction in organism में जो हम पढ़ेंगे reproduction अब उसी reproduction से लेटे चारो चैप्टर है तो reproduction topic को continue करने से पहले एक छोटा सा topic आता है जिसका नाम है life span ठीक है जिसका नाम है life span अब देखिए ये life span क्या है हिंदी में इसको बोलते है जीवन काल ठीक है जीवन काल तो जीवन काल कहते किसको है तो कोई बोलेगा कि सब बचपन से लेकर के जब उसकी death हो जाती है उस period को जीवन काल कहते है एकदम सही बोलेगा उस student जो उसकी birth से लेकर के उसके death तक के period को जीवन काल student के according ठीक है कहीं न कहीं ये भी सही है बट इसमें थोड़ा सबस improvisation कर रहा है वो ये कि birth से लेकर के उसके natural death तक का जो time period होगा उसको बोलेंगे life span जैसे माल लिजिए कि एक अंकल है A कोई एक अंकल है B थेक है इनका जन्म कब हुआ तो इनका जन्म हुआ था 1970 में इनका भी जन्म हुआ था 1970 में मैं यहाँ पर लिख देता हूँ birth इनका birth दोनों का birth 1970 में हुआ था इनकी जो death हुई है वो हुई है 2020 में और इनकी जो death हुई है ये भी हुई है 2020 में cause की यहाँ पर बात करे तो इनका जो death हुआ है वो हुआ है car accident के वजह से और इनका जो death हुआ है ये हुआ है natural death तो life span कहता क्या है कि birth से लेकर के birth से लेकर के उसके natural death तक के time period को कहते हैं life span ठीक है इसको बोलते हैं life span तो आप बोलोगे sir इसका life span कितना हुआ इसका life span आप बोलोगे life span कि sir इसका life span हुआ 70 years और इसका भी life span हुआ 70 years but ये correct नहीं है यहाँ पे जो ये है हो सकता है कि यदि वो car accident नहीं होता तो वो कुछ time और जिन्दा रह जाते हैं इसलिए हम इसमें determine नहीं कर सकते हैं कि इनका life span कितना होगा बट उनका life span होगा 70 years ठीक है चलिए अब आते हैं हम अपने chapter के main point अजी आ जाईए clear है clearly आपको दिख रहा होगा चलिए so अब देखिए यहाँ पे जो points है in points के according क्या कहता है यह chapter अब जानते हैं सबी बड़ा excited होगे कि क्या कह रहा है यह chapter देखिए reproduction से पहले जो मैं अभी topic पढ़ा रहा था life span पहले आप उसको देख लीजिए तो the time period the time period from birth to its natural death of an organism is called its life span यानि कि वैसा वो समय जो उसके birth से लेकर कि उसके natural death का समय हो उसको क्या बोलेंगे life span clear lighting की वजह से थोड़ा सा मेरा जो face है काला दिख रहा होगा कोई बात नहीं काला शकाला भागवान शुकेशन भी काले थे साव ले थे ठीक है तो कोई दिकत नहीं मेरे face से क्या मतलब है आपको content अच्छा मिले कोई दिकत नहीं है ठीक है कि उसके किसी भी जीव के जन्म से लेकर के उसके प्राकृतिक मृत्यू तक के समय को क्या बोलेंगे life span ठेक है no individual is immortal except unicellular organism unicellular organism जब आप लोग पढ़े हुए होगे जब आप लोग को मैंने organism के बारे में पढ़ाया हुआ होगा class 11 में कोई मेरे से पढ़े हुए होगे तो मैंने पढ़ाया हुआ होगा कि organism दो type के होते हैं एक होते हैं unicellular organism और एक होते हैं multicellular organism Unicellular Organism का मतलब क्या होता है जो एक single cell के बने हुवे होते हैं उसको बोलेंगे Unicellular Organism वहीं अधी बात करें Multicellular Organism की तो Multicellular Organism किसको बोलेंगे वैसा Organism जो बहुत सारे cells का बना हुवा होता है उसको बोलेंगे Multicellular Organism जैसे कि Plants हो गए, Animals हो गए, हम लोग हो गए हम लोग क्या है? Multicellular Organism तो यहाँ पर क्या बोल रहा है? No one is immortal Immortal का मतलब होता है आमरनशील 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 यानि कि जो कभी भी मरता नहीं है अमर रहता है तो भाईया यह मरता नहीं है तो इसके साथ होता क्या है? इसके साथ होता यह है कि यह जो एक Organism है यह तूट करके दो Organism में Divide हो जाता है तो यह यहाँ पर क्या हो रहा है? मरता नहीं है बस क्या होता है? कि तूट करके दूसरे Organism में Divide, दूसरे Organism में Convert हो जाता है ठेक इसलिए बोलते हैं no one is immortal except unicellular organism यानि कि जितने unicellular organism है वो कभी भी मरते नहीं है उनका body divide हो करके उनके बच्चों में convert हो जाता है बट हम लोग और जितने भी multicellular organism है all are we all are mortal मतलब modern shield जिसे इस दुनिया में आया है उसको जाना ही है except unicellular organism clear so कुछ यहां पर organism का organism और उनके life span का chart दे दिया गया है जो कि आपके लिए important है तो इनको याद रखिएगा जैसे rose गुलाब के फूल की यदि हम बात करें गुलाब के फूल की यदि हम बात करें तो उसका life span होता है five to seven years rice plant की यदि हम बात करें तो उसका life span होता है approximately three to four months तीन से चार महिना पन्यान ट्री की यदि बात करें तो four hundred plus years banana tree की यदि बात करें two to three years approximately five years भी लिख सकते हो dog के यदि life span की बात करें तो twenty two years approximately twenty years भी आप लिख सकते हैं butterfly की यदि बात करें तो one two two weeks fruit fly की यदि बात करें तो two weeks parrot यानि की तोता की बात करें one forty years 140 साल बहुत जादा life span होता है इसका याद रखिएगा parrot का one hundred forty years इसका life span होता है crocodile sixty years horse forty to fifty years approach इसको भी आप कह सकते हो approach sixty years ठीक है tortoise कच्छवा one hundred to one fifty years यानि की सौ से डेर सौ साल क्रॉ कौवा पंद्रा साल काव गव माता twenty two years बीस साल elephant fifty to seventy years approach seventy eighty years 90 years तक भी आप कह सकते हो तो ये है कुछ organism और उनके life span का data जो की important है और आपके लिए याद रखना जरूरी है तो इस चीजों को याद रखिएगा clear चले हम आगे बढ़ें तो ये था reproduction in organism का starting वाला first वाला topic that is life span एक मिन्ट मुझे समय दीजेगा जरा बस एक मिनट वाद मिनुट्ट हां जी आल सेट हलो आवाज आ रही है चलिए क्लियर है ओके सो अब यह देखिए मैंने आपको क्या बतलाया कि यह जो यह जो रिप्रोड़क्शन इन और्गेनिस्म चैप्टर है इसमें टोटल तीन टॉपिक है एक था लाइफ स्पैन दूसरा है एसेक्शुल रिप्रोड़क्शन ठीक है एसेक्शुल रिप्रोड़क्शन और तीसरा है सेक्शुल रिप्रोड़क्शन तो यह जो लाइफ स्पैन वाला टॉपिक है बहुत चोटा टॉपिक था पांच मिंट का टॉपिक था बस हो गया तो यह बा death टके time period को बोलते हैं life span और यहाँ पे कुछ organism और उनके life span को मैंने यहाँ पे बतला दिया सो यह याद रखेगा point number two अब यहाँ पे मान लिजे कहीं पे लिखा हुआ है 22 years in the sense यह नहीं कि उसका 22 years ही है आप approximately 20 years भी बोल सकते हो यानि कि थोड़ा बहुत वो इधर उधर करके सभी का अलग-अलग data होता है so आप ऐसा नहीं है कि 20 years पे लगा दो कलत हो जाएगा ठीक है या फिर dog है तो 22 years कोई जिन्दा रहेगा 22 years के बाद उसके अगले दिन जिन्दा नहीं रहेगा ये data एक approach data होता है जैसे human का है ना कि human का approach 60-65 साल का life span होता है बट कुछ human ऐसे होते हैं जो 10 साल, 12 साल, 15 साल, 20 साल, 30 साल, 40 साल, 80 साल, 90 साल कभी भी निकल जाते हैं ठीक है तो ये एक approach data होता है clear आप देखिए इसमें आपको एक चीज़ common दिख रहा होगा एक चीज़ बहुत highlight गौर कीजिए वो ये कि इसमें एक point आगे बताएंगे वो ये है कि जो life span होता है वो किसी भी organism के body के उपर dependent नहीं होता है ठीक है जित किसी भी organism का जो life span होता है वो उसके body के size पर dependent नहीं करता है यदि आपको trust नहों तो यहीं पर देख लीजिए एक है यहाँ पर एक है यहाँ पर क्रॉ यानि कि कववा और एक है यहाँ पर पैरोट यानि कि तोता बात करें कववा की और तोते की तो इन दोनों का body के size में कोई खास difference नहीं होता है एप्रोक्स एप्रोक्स सेमी होता है बट इनके life span की बात करें तो wide difference है बहुत ज़ादा कववा का है मात्र 15 years मात्र 15 साल और पैरोट का 140 years तो यह लाइन भी यहाँ पर लिखा हुआ था गौर कीजिएगा ध्यान से वो यह कि एक मिनट अच्छा यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है ठीक है तो मैं side में कहीं पर लिख देता हूँ आप इसको note down कर लिजिए कि life span लाइफ स्पैन इस नॉट डिपेंड्स अन और गैनेजम संग बाडी आइज यानि कि जो लाइफ स्पैन है वो और गैनेजम के बाडी के साइज पर डिपेंड नहीं करता है ठीक है तो वो था हमारा normal point that is life span अब आते हैं हम अपने topic पे हम अपने आज के topic पे जिस topic का नाम है reproduction क्या नाम है reproduction तो देखिए reproduction एक ऐसा process होता है reproduction एक ऐसा process होता है या फिर बोलिए एक ऐसा biological process होता है जिसके द्वारा कोई जीव अपने ही जैसे संतान को जन्म देता है उसको कहते हैं reproduction हो सकता है कि किसी में gamete का fusion हो या फिर हो सकता है किसी में gamete का fusion ना हो किसी में gamete का fusion सारी किसी में gamete बने ही ना तो जिनमें gametic fusion होता है, gamete बनता है, उस type के reproduction को बोलते है sexual reproduction, बट जिनमें gametic fusion नहीं होता, जिनमें gamete नहीं बनता, उसको कहते हैं asexual reproduction, ठीक है, यानि कि asexual reproduction वाले organism में हम identify भी नहीं कर पाएंगे, कौन सा male है और कौन सा female, So, reproduction is a process in which an organism produces young ones, यानि कि offspring, similar to itself, यानि कि reproduction एक ऐसा biological process है, जिसके द्वारा कोई जीव अपने ही समान बच्चे को जनम देता है, इसको कहते है, reproduction, clear? Point number two, based on the number of participants, reproduction is of two types, अभी ही मैंने बतलाया, कि जो reproduction होता है, यह दो type का होता है, एक होता है asexual reproduction, और दूसरा होता है sexual reproduction, तो अब हम आते है, asexual reproduction पे, जो कि आज का हमारा topic भी है, so, asexual reproduction, अब देखिए, asexual reproduction क्या होता है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, मैंने क्या बतलाया, कि asexual reproduction में क्या होता है, कि reproduction का वैसा process, जिसमें gametic fusion नहीं होता है, जिसमें gamete नहीं बनता है, जिसमें male female नहीं होता है, इस type के reproduction को बोलते है, asexual reproduction, तो देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है, it is the production of offspring by a single parent, यानि कि यहाँ पे male female की आवश्यक्ता ही नहीं है, जैसे sexual reproduction में है न, कि दो partner चाहिए, जिनमें से एक male और दूसरा female होना compulsory है, एक male और एक female चाहिए ही चाहिए, यहाँ पे कोई compulsor नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक ही organism, अपने जैसे बच्चों को जन्म देता है, कैसे, वो आगे बतलाएंगे, तो वहीं यहाँ पे बोल रहा है, कि इस type के reproduction में, off spring के लिए सिर्फ single parent चाहिए, clear, यह asexual ज्यादा तर unicellular organism में देखा जाता है, simple और simple plants और animals में देखा जाता है, अब देखिए, एस sexual reproduction के द्वारा जो बच्चे पैदा होंगे, उससे हम कहते हैं, clone, क्यों clone कहते हैं, क्योंकि वो genetically और morphologically दोनों ही angle से अपने parents के समान होते हैं, देखिए, वो genetically और morphologically यानि की gene के according और morphology यानि की बाहरी structure के according, दोनों के according अपने parents के समान होते हैं, जैसे देखिए, यह रहा कुछ structure, यह रहा कुछ structure, यहाँ पर दिख रहा होगा, यह है, इनके बच्चे हैं, अब देखिए, यह और इनके बच्चे वैसे छोटा-छोटा है, इसलिए आप identify कर लिए कि यह इनका बच्चा होगा, लेकिन इनके जो तीनों बच्चा है, क्या आप इसमें identify कर पाईएगा, यदि मैं इन तीनों को उलट फिर कर दो तो, तो इसका आंसर होगा, no, so, a-sexual reproduction के द्वारा जो बच्चे पैदा होते हैं, वो genetically, यानि कि gene के according भी, और साथी साथ morphologically, बाहर से देखने में भी, दोनों ही तरह से, अपने मम्मी पापा के, बच्चे पैदा होते हैं, उसको कहते हैं, clone, clear, a-sexual reproduction के द्वारा जो बच्चे पैदा होते हैं, उनको बोलते हैं, clone, अब आईए, types of a-sexual reproduction पे, अब भाईया, हमने ये तो जान लिया, कि life span क्या होता है, हमने ये भी जान लिया, कि reproduction क्या होता है, हमने ये भी जान लिया, कि reproduction दो टाइप का होता है हमने ये भी जान लिया कि asexual reproduction क्या होता है और sexual reproduction क्या होता है उसके बाद जब हम अपने topic पे आये जो कि है हमारा asexual reproduction तो asexual reproduction में भी हमने जान लिया कि asexual reproduction क्या होता है उसके बाद हमने ये भी पता कर लिया हमने ये भी देख लिया कि जो ये sexual reproduction होता है वो unicellular organism और जो simple plants और animals होते हैं उनमें हमें देखने को ये मिलता है अब आए उसके types पे ठीक है जी types एक type तो है उसका fusion याद कीजिए मैंने पहले भी आप लोगो बतलाया हुआ था याद रखने का तरीका एक होता है fuse जो की bulb में लगता है यदि आप उस fuse को निकाल लोगे electricity से तो light कट जाएगी यानि कि जब तक fuse उसके अंदर है निकाल लिए उसका वजूद खतम जैसे माल लेजी आप लोग स्टूडेंट है अब आप लोग क्रिकेट के मैदान में वहाँ पे चले गए क्रिकेट देखने के लिए तो वहाँ पे कोई आपकी स्टूडेंट के तरीके से value तो ही न करेग वहाँ पे तो आप बस वहाँ पे देखने के लिए गये सभी वहाँ पे देखने के लिए आते हैं सेम वैसे ही जब तक यह fuse electricity के बाहर है वो उसका सिर्फ कुछ कीमत है कुछ खास उसका हमियत नहीं लेकिन जब तक वो उसमें जुडा हुआ नहीं है शौकेट में लगा नही है तब तक उसका खास अस्तित तो नहीं है तो fuse मतलब जुडा हुआ नहीं है उसमें electricity में तो इसी word से बनता है fusion और fusion का मतलब होता है जुरना ठीक है और fusion का direct उल्टा होता है fusion ठीक है और normal language में breakup यानि कि पिछरना अलग होना तो fusion asexual reproduction का वैसा process जिसके द्वारा कोई जीब अपने body को जिसके द्वारा कोई जीब का body जो है वो तूटता है और तूट करके नए जीब में convert होता है उसी को बोलते है fusion भी यहाँ पे दो प्रकार का होता है एक है binary fusion और दूसरा है multiple fusion देखिए binary में देखिए by by मतलब दो और fusion मतलब तूटना यानि कि यदि कोई पूछे कि what is binary fusion तो क्या बोलोगे कि asexual reproduction का वैसा process जिसके द्वारा कोई जीब दो बराबर भागों में तूट कर नए organism को जन्म देता है नए organism के रूप में convert होता है उसको बोलेंगे binary fusion तीसरा उसका fusion का दूसरा type multiple fusion multiple शब्द से है multiple मतलब जादा मतलब बहुत सारे ठीक है जादा मतलब बहुत सारे और fusion मतलब तूटना यानि की asexual reproduction का वैसा process जिसके द्वारा किसी जीव का body बहुत सारे भागों में तूटता है और बहुत सारे भागों में तूट करके नए organism के रूप में develop होता है उसी को बोलते है multiple fusion उसके बाद है budding ठीक है budding बड़िंग बना है एक word से जिसका नाम है bud मान लिजे कि यह plant है ठीक है अब plant में क्या है या फिर मान लिजे कि कोई भी organism है ठीक है मान लिजे कि कोई भी organism है यहाँ पर मान लिजे कुछ एक external structure निकला हुआ है तो जो अलग से कुछ external structure निकला हुआ होता है इसी को बोलते है बड़ यानि कि कली ठीक है कली कहा की किश्मीर की नहीं भाई किश्मीर की नहीं ये कहा की biology की तो body का कोई external part जो की अलग से निकला हुआ होता है उसको बोलते है बड़ यानि कि कली तो ए sexual reproduction का वैसा process जिसके द्वारा कोई जीव बड़ से develop होता है यानि कि क्या होगा ये एक जीव है इस जीव में ये बड़ पहले develop होगा उसके बाद यहीं बाला बड़ ऐसे एक जीव में convert हो जाएगा तो इस process को बोलेंगे budding पहले कितना था एक organism अब कितना हो गया दो नंबर बढ़ाना इसी को बोलते हैं ए sexual reproduction का process budding और एक है vegetative propagation तो इस इन सब के बारे में आप clear structure देखना है और clearly आगे भी जानना है सो आईए यहाँ पर और देखिए enjoy कीजिए class को देख है बिना डरे बिना किसी चीज के बड़े ही मस्ती के साथ सो देखिए यहाँ पर hello आवाज आ रही है okay hello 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 okay चलिए so asexual reproduction अभी हम लोग हमारा यहीं topic चल रहा है और आज हमारा यहीं topic चले का लिए in this the parent cell divides यानि कि cell division into two or more individual example protesta and monerance चेक है यानि कि जो fission है यह अभी हम किसके बारे में पर रहे हैं fission के बारे में कि fission क्या है इसमें क्या होता है parent cell का parent cell का जो body है वो दो या फिर दो से अधिक भागों में divide हो करके नए जीव के रूप में convert होता है उसको बोलते हैं fission इसका example है protesta group के members और monerance group के members अभी मैंने बतला है पिछले इससे पहले पिछले वाले slide में जो fission है ये दो type का होता है एक binary fission और दूसरा multiple fission binary fission देखिए it is the division of parent cell into two individual यानि कि ये एक ऐसा division का process है जिसके द्वारा कोई parent cell दो individual में convert होता है यानि कि fission का या फिर a sexual reproduction का वैसा process जिसके द्वारा कोई जीव दो बराबर भागों में convert होता है उसको बोलते है binary fission जिसका example है amoeba हो गया paramecium हो गया ये सब किसके example है binary fission के तो देखिए ये रहा amoeba amoeba का ये वाला है ये है amoeba और amoeba का amoeba के पास है parents मतलए कि ये parents cell वाला है उसके अंदर में nucleus होता है उसके बाद थोड़ा सा चौड़ा होना start होता है ये जो cell है parents से लिए चौड़ा होना start होता है उसके बाद ऐसा लग रहा है कि nucleus divide हो रहा है अब देखिए अगले case में इसमें nucleus दोनो nucleus अलग-अलग हो cell है वो divide हो जाएंगे यानि कि थे पहले कितना amoeba एक अब कितने हो गए दो क्या इसमें male और female की जरुत परी तो no क्या इसमें कोई gamete बना no और यदि gamete नहीं बना तो जाहिड सी बात है gamete fusion भी नहीं होगा तो यह रहा binary fusion same paramecium में भी वहीं हाल है एक paramecium था इसका nucleus देखिए इस वाले में लग रहा है कि divide हो रहा है इस वाले में divide हो गया इस वाले में अलग हो गया तो एक paramecium से बन गया दो paramecium तो यह भी क्या होंगे binary fusion multiple fusion it is the division of parents into many individuals यानि कि asexual reproduction का या फिर fusion का वैसा process जिसमें कोई एक जीव बहुत से organism में बहुत से जीवों में convert हो जाता है और convert हो करके नए जीव के रूप में convert होता है उसको बोलेंगे multiple fusion और multiple fusion का example है plasmodium हो गया amoeba हो गया यह किसके example हो गया multiple fusion के तो देखिए यहाँ पे multiple fusion in plasmodium एक plasmodium है और एक plasmodium से कितना सारा plasmodium बन गया that is multiple fusion clear चलिए next अब देखिए कुछ special phenomenon होता है अब उसके बारे में देखिए अभी मैंने क्या बतलाया कि fusion में मैंने क्या बतलाया एक होता है binary fusion और दूसरा होता है multiple fusion fusion मैंने क्या बतलाया एक binary fusion और दूसरा मैंने बतलाया multiple fusion clear binary fusion और multiple fusion अब जो binary fusion मैंने बतलाया मैंने बतलाया कि binary fusion में क्या होता है कोई एक जीव दो भागों में divide होता है और दो पार्ट में divide होकर के दो नए जीव के रूप में convert होता है उसको क्या बोलेंगे binary fusion और उसके बाद मैंने बतलाया multiple fusion कि multiple fusion में क्या होगा कि कोई जीव बहुत सारे भागों में divide हो जाएगा और divide होके उसके जितने भाग हैं जितने पार्ट हैं वो सब नए जीव के रूप में convert हो जाएंगे उसको बोलेंगे multiple fusion अमिवा के अंदर दोनों ही चीजे होती है binary fusion भी होता है और multiple fusion भी होता है यदि नॉर्मल condition की बात करेंगे favorable condition की बात करेंगे तो अमिवा में होता है binary season but abnormal condition में unfavorable condition में amoeba में क्या होता है multiple season तो देखिए यहाँ पे कैसे हैं अंडर फेवरेवल कंडीशन प्रणी अंडर अनफेवरेवल कंडीशन amoeba withdraws its pseudopodia amoeba के amoeba के side side में जो काटे के जैसे जो अलग अलग irregular structure निकला हुआ होता है जैसे कि यह रहा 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 यह सब क्या है जो amoeba के side side में जो irregular structure होता है इन ही को बोलते हैं pseudopodia तो जैसे गर्मी होती है अभी गर्मी का मौसम है तो गर्मी में क्या होता है कि जब गर्मी हो रही है तो एकदम बॉडी से पसीना टपकता है ना सेम वैसे ही इन में भी क्या होता है कि जब इनका अनफेवरेवल कंडीशन होता है तब अमीबा अपने स्यूडोपोडिया को बाहर कर देते हैं बाहर करने के बाद इनका यहीं सारा जो सीडोपोडिया है वो किया करता है अमीवा के बाहर तीन लेयर वाला अमीवा के बाहर तीन लेयर वाला एक हाड launches बना देता है जिसका नाम होता है सिस्ट और इसी फेनोमेनन को बोलते हैं इन सिस्टेशन मैं एक बार अगेन रिपीट कर देता हूँ मैं एक बार अगेन समझा देता हूँ जिससे आप लोग कोई प्रॉब्लम ना हो देखिए जब अमीबा का फेबरेबल कंडिशन होगा जब अच्छा समय होगा अमीबा का तब अमीबा क्या होगा कि अमीबा में बाइनरी फीजन होगा लेकिन जब उसका फेबरेबल कंडिशन नहीं होगा जब उसका अच्छा समय नहीं होगा तब अमीबा में क्या होगा unfavorable condition यानि कि जब उसका unfavorable condition रहेगा तब amoeba क्या करेगा अपने pseudopodia को withdraw कर लेगा अपने शरीर से निकाल देगा और निकाल करके इसका जो pseudopodia है वो तीन layer वाला एक hard covering बना लेता है जिसका नाम है cyst और इसी process को बोलते हैं insistation clear अब जब अब जब उसका favorable condition वापस आएगा तो देखिए when favorable condition returns या फिर under favorable condition जब उसका favorable condition वापस आएगा अब आप बोलोगे कि सर उसका favorable condition वापस आगया तो वो तो binary fusion होगा ना बाबा ना binary fusion यदि होगा तो उसमें क्या pseudopodia तो होता बट यहाँ पर तो उसने अपने pseudopodia को शरीर से बाहर कर दिया है और तीन लेयर वाला एक hard covering भी बना लिया है जिसका नाम है cyst राइट सो अब सिस्ट वाले case में अब क्या होगा जब उसका favorable condition वापस आएगा तो वो जो insisted amoeva था उसमें क्या होगा multiple fusion होगा और वो क्या करेगा बहुत सारे minute मतलब छोटे-छोटे बहुत सारे छोटे-छोटे अमीवा को अपने मतलब की multiple fusion होगे बहुत से छोटे-छोटे अमीवा के रूप में convert हो जाएगा जिस अमीवा को बोलते हैं pseudopodiospore वही minute अमीवा अब देखिए ये क्या हुआ ये वाला दिखरा है आपको अब इसमें ये क्या था ये जो एक था एक से क्या होगा बहुत सारे छोटे-छोटे अमीवा बने अब इसके बाहर जो सिस्ट बन गया था इसके बाहर जो इन सिस्ट ये सिस्ट ये covering layer जो बन जाता है अमीवा के बाहर अब वो सिस्ट में क्या होगा burst यानि कि वो सिस्ट वाल अब फटेगा और फट करके उसके अंदर में जो छोटे-छोटे स्पोर थे जो minute अमीवा था जिसको हम सिडो पोडियो स्पोर भी कह रहे थे तो वो क्या होंगे अब माली जैसे बड़े होता है बड़े में क्या करता है बहुत से बहुत लोग बड़े में क्या करेंगे बैल उनके अंदर वो जो एक अमीवा था वो तो क्या हो गया वो तो बहुत सारे छोटे-छोटे अमीवा जिसको बोलते हैं स्पोर या फिर नॉर्मल लेंगज़ आप इस पोर भी बोल सकते हैं उनमें कनवर्ट हो गया अब क्या होगा जो वो उसके चारो और जो सिस्ट वॉल रेडी हो गया था अब वो सिस्ट वॉल फटेगा और फट करके उसके अंदर जितने सारे अमीवा थे वो बाहर आ जाएंगे और बाहर आ करके बहुत सारे अमीवा में कनवर्ट हो जाएंगे तो था पहले कितना अमीवा एक अब कितना हो गया बहुत सारा तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं इस पोरू लेशन आगे बढ़ें चलिए नेक्स्ट अब आईए यह देखिए दूसरा प्रोसेस वो हम क्या पढ़ रहे थे वो हम पढ़ रहे थे फीजन और यह दूसरा प्रोसेस क्या है बड़ींग इन दिस प्रोसेस अ बड़ एपियर एंड ग्रो इन दे पेरिंट बोड़ी देखिए यह है और पेरिंट बोड़ी में यह दिख रहा है बड़ यह वाला दिख रहा है आपको बड़ यह वाला पेरिंट बोड़ी में बड़ कैसे बनता है देखिए अंदर में था धीदी बाहर आया हलकाल का बाहर आया और यह जो बाहर वाला स्ट्रक्चर है इसको क्या बोलते हैं करता है और grow करने के बाद after maturation जब वो mature हो जाता है it is detached from parent body to form new individual यानि कि वहीं जो bud है वो अब क्या होगा अलग हो जाएगा parent body से और नए नए जीव के रूप में convert हो जाएगा that process is known as budding तो देखिए पहले कितना जीव था एक जीव अब यहीं divide हो करके क्या होगा दो जीव में convert हो जाएगा इसी process को क्या बोलते हैं budding इनके कुछ examples हैं याद रखेगा hydra sponge yeast यह सारे के सारे इसके example है दिख रहा होगा यह वाला है hydra यह है sponge और यह वाला है yeast clear this is budding अब आई यह third वाला जो process था that is fragmentation clear तीसरा जो process था वो था fragmentation देखिए एक हमने पढ़ा क्या binary fusion अब यह हम पढ़े इस actually production का टाइप एक हमने पढ़ा fusion के अंदर binary fusion जिसके अंदर एक जीव दो जीवों में convert होकर दो पार्ट में convert होकर के दो नए जीव के रूप में convert हो जाता है उसको बोलेंगे binary fusion multiple fusion में क्या होता है कि कोई एक जीव बहुत सारे पार्ट में divide होता है और उसका बहुत सारा पार्ट क्या होता है उन नए जीवों में convert होता है इस process को बोलेंगे multiple fusion दूसरा पढ़े budding जिसमें body के अंदर में एक external structure grow करता है जिसको बोलते हैं bud और वहीं बढ़ फिर बाद में parent body से अलग हो करके नया जीव बना लेता है इसको बोलते है बढ़ फ्रेगमेंटेशन नाम से ही इस फष्ट है fragment मतलब टुक्रा फ्रेगमेंट मतलब क्या होता है भाई टुक्रा ठेक fragment मतलब टुक्रा मतलब पीस तो इस टाइप के process में क्या होता है जैसे मैंने बतलाया कि binary fusion तो binary fusion में दो बरावर भागों में divide होगा, multiple fusion में बहुत सारे बरावर भागों में divide होगा लेकिन fragmentation में क्या होगा जैसे मान लीजे कोई एक jeep है ठीक है, अब यहां से तूट जाएगा अब यहां पे क्या हो रहा है तुकरा, तुकरा का मतलब क्या होता है कहीं से भी तूटा हुआ पार्ट अब यहां से कहीं से भी पार्ट तूट जाएगा और यह वाला jeep जो है वो एक पहले के जैसे jeep बना लेकर यह वाला छोटा तुकरा भी क्या करेगा, बड़े जीव के रूप में, convert हो जाएगा इसी process को बोलते है fragmentation, तो देखिए in this दिखा हुआ है यहां पे कि in this process the body breaks into distinct pieces, जिसको बोलते है fragment, यह निकि इस process में जो body है, वो बहुत सारे pieces में, बहुत सारे टुकरों में क्या होगा divide होगा, और divide हो करके क्या होगा, उसका जो each fragment, जितना उसका fragment होगा, वो एक नए adult organism के रूप में convert होगा, उसी को बोलते है fragmentation, और fragmentation, हाइडरा में भी होता है, जैसे मैंने बतलाया ना कि amoeba में binary fusion भी होता है, multiple fusion भी होता है वैसे ही हाइडरा में budding भी होता है और fragmentation भी होता है दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको जैसे माले हाइडरा की हम बात कर रहे है तो देखिए, इसका body का कोई सा part divide हो करके दो part में convert हो रहा है, यदि हम plan area की बात करें, इसमें भी इसका छोटा छोटा part हो करके, नए जिवो में convert हो रहा है, इसको बोलते हैं fragmentation, clear clear है यहाँ तक बात चलिए next vegetative propagation vegetative propagation important thing of sorry, from reproduction in organism vegetative reproduction होता क्या है तो इसमें क्या होता है it is the production of offspring from vegetative propagules in plants यानि कि क्या होता है कि जो reproductive organ के अलावा जब मान लिजे किसी जीवो किसी नए जीव की उत्पत्ती reproductive organ के अलावा दूसरे organ से होता है तब उसको बोलते है vegetative propagation यानि कि जब उसका growth क्या होगा stem से होगा, root से होगा, leaf से होगा तब उसको बोलेंगे vegetative propagation और vegetative propagules क्या है यह unit है vegetative propagation का ठीक है vegetative propagules क्या है यह unit है vegetative propagation का यानि कि जैसे देखिए eyes of potato जो potato है वो potato आलू यह क्या है आलू की आखे यह मत समझना आलू का चालू नहीं तो फिर से वहीं वाला मतला ना जायेगा आलू का चालू बिटा कहा आ गया था भैंगन की टोकरी में रो रहा था ठीक है सो क्या है यह potato का आई है अब वो क्या है potato का आई है तो जो आलू का development जो होता है वो किस से होता है वो इसके eye से होता है आँख से होता है आँख तेरी छलकी तो दिलिये मेरा रोता है so eyes of potato तो यहाँ पे eyes क्या हो गया यह हो गया वेजिटेटिव प्रोपागिूल्स clear? चलिए next है examples है कुछ वेजिटेटिव प्रोपागिशन्स के यह याद रखिएका यह important है और यह चीज़े आपको काम देगी और exam में इसी से इसी type से question पूछा आता है उनके examples जैसे की birds या फिर eyes of the potato potato में क्या होता है? यहाँ पे भी लिखा हुआ है eyes of potato, rhizome of ginger, bulbil of agave, leaf bud of bryophyllum और offset of water hyacinth water hyacinth के बारे में लास्ट में बतलाएंगे उसके बारे में कुछ चीज़ है water hyacinth को ही हिंदी में बोलते हैं जलकुम्भी ठीक है? तो इसके बारे में बताएंगे लास्ट में बढ़ाईंटरेस्टिंग चीज़ है यह वही चीज़, सेम चीज़ यहाँ पे भी लिख दिया है the nodes come in contact with damp soil और water produce root and new plant node किसको बोलते हैं? जैसे मान लिज़े कि यह plant है, अब plant में मैंने यह बोला यह है क्या bud लेकिन जहां से दूसरा stem निकलता है तो यह वाला जो point है इसको बोलते हैं node ठीक है? तो यह जो bud और rhizome होते हैं यह stem के node से, अब इसी node पे तो देखोगे न कि यहाँ पे bud निकल रहा है, तो bud कहाँ पे निकलता है stem के node से निकलता है ठीक है? और फिर बाद में चल करके यह node क्या करते हैं? जमीन के अंदर जो होते हैं यह soil और water के contact में आ करके नए-नए root जड़ों को और plants को develop तरते हैं, clear? उसके बाद same वहीं चीज, buds of bryophyllum, woolville of agave, offset of water hyacinth, ठीक है? यह सब याद रखिएगा, यह important है कहीं न कहीं next, कुछ और भी asexual reproductive structures हैं, जिनको बोलते हैं zoo, जिनको बोलते हैं zoo, spores, conedia, gamule, जैसे कि यह दिया हम बात करें zoo spores की, तो zoo spores क्या होता है? अब यह बतलाएते हैं, zoo spores, zoo spores अलग टाइप के structures होते हैं, microscopic motile structure होते हैं, जो की algae और protist के पास होता है, तो zoo spores in clamidomonas, याद रखिएगा, asexual वो बाला क्या था? vegetative reproductive structure, याद रखिएगा, बहुत student इसमें confused होते हैं, बहुत student को पूछा जाता है कि यह sexual reproductive structure लिखिये तो दो तीन, तो वो उधर वाला लिख देते हैं, बुल्विल ओफ एगे हो गया, eyes of potato हो गया, offset of water hyacinth, बट वो क्या है? वो है vegetative reproductive structures और जिसको short में हम बोल सकते हैं कि vegetative reproduction भी बोल सकते हैं, बट वो एक special type का reproduction है, clear, ponidia in penicillium, jamule in sponge, यह देखिए, zoos force of clamidomonas, ponidia of penicillium, jamule in sponge, उसके बाद यहाँ पे जो कह रहा है line, वो line यह कह रहा है कि Asexual reproduction is a common method in simple organism like algae and fungi, during adverse condition they shift to sexual method, यानि कि Asexual reproduction जो है वो बहुत common है, simple organism में यह पाया जाता है, जैसे कि algae, fungi इन सब में यह पाया जाता है, यदि बहुत ज़्यादा adverse condition होगी, तो उस time में उनमें sexual reproduction होता है, बट generally जो है, वो Asexual reproduction ही होता है, और यह बहुत common है, जो कि हमें simple organism में दिखाए देता है, higher plants reproduces asexually and sexually, जो बड़े बड़े पेर पौदे होते हैं, वो Asexually और sexually, दोनों ही तरीके से वो reproduce करते हैं, बट generally के दिए हम बात करें, या फिर 95%, 99% के दिए हम बात करें, तो plants में sexual reproduction ही होता है, clear, so ये था आज का आपका Asexual reproduction, hope आप लोगो को वीडियो पसंद आया होगा, आप लोगो को lecture पसंद आया होगा, मज़ा भी आया होगा, ऐसे ही हम पढ़ेंगे, ये तो खेर अभी PPT है, बट आने वाले समय में हम, जो है, so आने वाले समय में हम और भी चीजों का use करेंगे, animations के द्वारा भी पढ़ाएंगे, बहुत से चीजों का हम animations भी दिखलाएंगे, videos के तुरू दिखलाएंगे, कि जों में reproduction हो रहा है, किस-किस तरीके से हो रहा है, वो सारा चीज बहुत detail में बताएंगे, बहुत ही सुन्दर तरीके से पढ़ाएंगे, ठीक है, so यदि जो student अभी तक भी, जिन्हों ने app join नहीं किया है, सभी लोग जल से जल अप को join कर लीजिए, बिकॉज एप में बहुत से features हैं, जो कि offline में possible नहीं है, so यहाँ पे app में features उनको add किया गया है, साथी साथ आपने देखी लिया आज का class, और ऐसे ही हमारे classes continue रहेगी, ठीक है, so thank you so much, मिलते हैं अगले में, तो यह रहा, जो लोग join नहीं किये हो, अभी भी मौका है, नहीं तो आगे यह दी निकल जाएगा syllabus, फिर backlog हो जाएगा, और backlog यह जादा हो गया, तो दिक्कत जादा होगी, ठीक है, so google play store पे जाईए, वहाँ पे search कीजिए, वहाँ पे search कीजिए, sapience classes app, जो की easily आपको आसानी से वहाँ पे मिल जाएगा, firsty number पे आजाएगा, sapience classes, download कीजिए, और उसमें जैसे ही आप enter कीजिएगा, तो वहाँ पे एक प्रारंभ batch का option आएगा, तो batch को join कीजिए, और फिर class को enjoy करते हैं, चलिए, thank you so much, मिलते हैं, अपने अगले class में और अगले class में पढ़ाएंगे, sexual reproduction और sexual reproduction के पढ़ाते ही चैप्टर हमारा हो जाएगा, finish, और उसके बाद हम चलेंगे अपने अगले chapter पे, next chapter पे, thank you so much guys, bye bye,